दोस्तों, क्या आप ये जानते हो कि विदिशा मध्य प्रदेश में जो फेमस गरुड़ स्तंभ मिलता है, उस पर्टिकुलर पिलर को एस्टैब्लिश करने के लिए किस पर्टिकुलर फेमस पर्सनैलिटी ने अपना रोल प्ले किया था? एक हिंट मैं आपको दे दूं, वो एक फेमस ग्रीक एम्बेसडर थे। तो अगर आपको इसका जवाब पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए। तो जिस पर्टिकुलर पर्सनैलिटी की हम बात कर रहे हैं वो है हीलियोडोरस। हीलियोडोरस ग्रीक एम्बेसडर थे जो कि इंडो ग्रीक रूलर एंटियलसिडास के द्वारा भेजे गए थे ताकि वो जो सुंग रूलर है भागभद्र उसके कोर्ट को विजिट कर पाएँ। इन्होंने जो पिलर एस्टेब्लिश किया वो वासुदेव जी के ऑनर में एस्टेब्लिश किया गया था। साथ ही साथ यहाँ पर एक इंस्क्रिप्शन भी थी जिस इंस्क्रिप्शन में उन्होंने अपने आप को भागवत की तरह डिस्क्राइब किया है। अब भागवत का मीनिंग है लॉर्ड कृष्णा एंड गरुड़ की पूजा करने वाला। तो इससे हमें ये भी पता लगता है कि आज से 2000 साल से भी ज़्यादा पहले किस प्रकार लॉर्ड कृष्णा की पूजा की जाती थी।